मौलिय भकतर भणवान की जै हनवारदी रावन के बाग में भल खाए निशाचर को मार गिराए रावन के बेटा को हनवारदी जाते ही सवाप कर दिये कुछ निशाचर को मसल दिये, कुछ को धुला में बिला दिये कुछ को छोड़ दिये कुछ रावन के पास जाकर कहा कि महराज आपके बाग में एक बंदर आ गया है आपके फुत्र को भी बद कर दिया है रावन बड़े बेटा को बुलाया बेगना दो और कहा कि देखो बेटा जाओ उसे मारना नहीं पकर कर ले आओ मैं भी देखना चाहता हूँ कि उवंदर कैसा है मेगनाथ यो दाओ लिया और गया मेगनाथ के साथ लराई ओगे लगे अन्तमे मेगनाथ ब्रमास्तर का प्रियोग किया हनमार जी ब्रमास्तर में बढ़ा गया जन्दपी हनुमान जी ब्रमास्त्र में नहीं बदाते हैं तो ब्रमाजी की महिमां बिट जाती है ब्रमाजी की परदिश्टा को बचाने के लिए हनुमान जी ब्रमास्त्र में बदा गए बाद कर लाया रावण के पास हनमान जी देखते हैं कि रावन बीच में बैठे है चारो दुर्प से देवता लोग हाथ जोरकर खरे है सुर्ज हाथ जोरकर खरे है बरुण हाथ जोरकर खरे है दुसो दिगपाल खरे है इंद्र खरे है लेकिन हनमान जी रावन के पास हाथ जोरकर खरे नहीं हुए रावण ने कहा कि बंदर तुमको मेरा डर लगता है कि नहीं हनमान जी कहे कि तुम्हारा डर मुझे क्यों लगेगा रावण तुम्हारा डर तो देवताओं लोको लगता है हम जिनके दूत है उनका डर तो डर को भी लगता है हनमान जी कहे दे कि देखो रावण कर दो कर दो